नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Hindi law में। दोस्तों आज हम लोग एक बार फिर से बात करेंगे बिहार के यूट्यूबर पत्रकार मनीष कश्यप के बारे में। दोस्तों जिस प्रकार से मनीष कश्यप के ऊपर तमिलनाडु पुलिस की तरफ से nsa लगाया गया है, जिस प्रकार से उनको 19 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में रखा गया है, लेकिन nsa लगाना कितना सही है कितना गलत है, इस मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में होगी या नहीं होगी, क्योंकि मनीष कश्यप ने अपने एडवोकेट के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट में एक अपील दायर की थी कि उनके ऊपर nsa लगाया गया है वह गलत है। हालांकि तीन दिन की छुट्टी थी और सुप्रीम कोर्ट बंद था। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की सुनवाई होगी। उसके पहले हम आपको एक बात और बता देना चाहते हैं कि nsa व्यक्ति के ऊपर कब लगता है। जब व्यक्ति दुर्दांत अपराधी हो, जिससे कि देश समाज को खतरा महसूस हो, जिसका क्रिमिनल रिकॉर्ड ऑलरेडी मौजूद हो, वह ऑलरेडी जेल जा चुका हो और इस मामले में जिससे कि उसको देश से खतरा हो। और इस मामले में मनीष कश्यप का जो बैकग्राउंड है इतना वो दुर्दांत अपराधियों वाला नहीं है। हालांकि मनीष कश्यप के ऊपर मामले दर्ज हैं और उनके खिलाफ अभी भी मामले दर्ज हो रहे हैं। तो जैसे ही तमिलनाडु की ये जो घटना घटी फर्जी वीडियो वाली, तो क्या इस पर इस घटना से संबंधित जांच हुई? अगर उनकी गिरफ्तारी हुई तो इस मामले की तफ्तीश हुई कि नहीं हुई? इस तफ्तीश में किस तरीके की बातें सामने आई हैं? अभी तक ये बातें जनता तक नहीं पहुंची है। लेकिन इस पर जब मदुरई कोर्ट में मनीष कश्यप के ऊपर आरोप तय किया गया तो वहां पे जो मजिस्ट्रेट थे उन्होंने कहा कि इसमें किसी प्रकार से कोई मामला बनता ही नहीं है। तो वहां पर उन्होंने इसको सिरे से खारिज कर दिया और मनीष कश्यप को कहा कि आप तुरंत इनको पटना लेकर के जाइए, बिहार लेकर के जाइए। तो जिस दिन मनीष कश्यप के पटना जाने की तैयारी हो रही थी पुलिस के द्वारा, तभी वहां पर तमिलनाडु की सरकार के द्वारा मनीष कश्यप के ऊपर nsa लगा दिया गया। nsa लगाना वहां की सरकार के नज़रों में सही है और इस मामले की तफ्तीश होना भी सही है, क्योंकि जब तक चीज़ों की इंक्वायरी नहीं होती है, जांच नहीं होती है, तब तक वह संदेहास्पद होता है, शक के घेरे में होता है। तो यहाँ पर जब nsa लगाया गया, nsa के बारे में आपको पता है कि nsa तब लगाया जाता है जब उस व्यक्ति से देश की संप्रभुता, एकता, अखंडता, शांति, सुरक्षा को भय हो और वह व्यक्ति देश के लिए खतरा हो, तो ऐसे व्यक्ति के ऊपर देशद्रोह का मुकदमा लगाया जाता है।
तो मनीष कश्यप के ऊपर हालांकि शक के आधार पर nsa लगाया गया है, तो अभी मनीष कश्यप ने अपने advocateapsingh के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय में एक अपील दायर की है, लेकिन अपील पर सुनवाई अभी तक नहीं हो पाई है क्योंकि कोर्ट 3 दिन से बंद थे। तो हालांकि कोर्ट सोमवार को खुल रहे हैं और कोर्ट सोमवार के दिन मनीष कश्यप के nsa वाले मामले पर सुनवाई करेगी। अगर सारे तथ्य सही रहे और इस पर मनीष कश्यप के ऊपर लगाया गया nsa गलत पाया जाता है तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा nsa को रद्द करने के लिए आदेश दिया जा सकता है। तो मामला सुप्रीम कोर्ट में है और जैसे ही कोर्ट खुलेगा इस मामले की त्वरित सुनवाई होगी। तो अगर सुनवाई होती है और कोर्ट का यह आदेश होता है तो मनीष कश्यप बहुत ही जल्द जेल से बाहर आ जाएंगे। तो इस पर आपकी राय क्या है, आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना और अपने पूरे परिवार का ध्यान जरूर रखें। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।